जय हिंद एवरीवन, स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल पर। और मैं आपको बता दूं कि अगर आपने अब तक पांच लेक्चर्स जो हो चुके हैं वो फाइव लेक्चर्स अगर आपने कवर नहीं किए हैं तो ये वीडियो आपके लिए नहीं होगी। फिर भी अगर आप मॉडल्स को सीखना चाहते हैं तो आप इसको पढ़ सकते हैं, एंजॉय कर सकते हैं। जैसा कि आपको पता होना चाहिए कि हम लोगों ने किन-किन बातों को डिस्कस किया है, तो मैं आपको बता दूं कि हम लोगों ने इन चीज़ों को डिस्कस किया था कि जब कभी भी सेंटेंस में हम लोग यूज करते हैं मॉडल को, तो मॉडल का बेसिकली मतलब क्या होता है। ठीक है, आज तो इस पर बात करेंगे पहले डिटेल में। और भी कुछ चीज़ें हैं जो मैंने डिस्कस करी थी वो मैं आपको बता दूं। जैसे कि सबसे पहले हम लोगों ने सीखा था कि verb क्या है। जो चीज़ें हम लोग कवर कर चुके हैं अब तक वो पहले हम डिस्कस कर लें। हम लोगों ने डिस्कस किया था what is verb, verb क्या है। इसके बाद हम लोग आए थे verb के टाइप्स पर, और verb के टाइप्स में हमने सबसे पहले बात करी थी auxiliary verb की। और auxiliary verb का मतलब दूसरा नाम अगर इसको देना चाहें, that is called what, helping verb. फिर हम लोगों ने सीखा था कि इसको हेल्पिंग verb क्यों कहते हैं, क्या वजह होती है इसके पीछे। फर्दर हम लोग आए थे तो हमने कहा था auxiliary verb में भी तीन पार्ट हो जाएंगे आपके, है ना, primary auxiliary, modal auxiliary और एक मैंने आपके सामने डिस्कस किया था मार्जिनल ऑक्सिलरी। तो हमने कहा था कि देखें हम लोग अगर सीखने की कोशिश करें तो हम लोग सबसे पहले स्टेप बाय स्टेप सीखेंगे। तो हमने आप लोगों से ये डिस्कस किया था कि जो मॉडल होती है वो हमेशा हेल्पिंग verb का ही काम करती है, कभी मेन verb नहीं बन सकती। ठीक है, अच्छा, मार्जिनल मॉडल और मेन verb दोनों बन सकती है। ये हेल्पिंग verb मेन verb दोनों पर सबके एट्रीब्यूट मैंने डिटेल में डिस्कस किए थे कि किसमें नंबर का एट्रीब्यूट होता है, किसमें नंबर का एट्रीब्यूट नहीं होता है। सारी बातें मैंने आप लोगों से डिस्कस करी थी। मार्जिनल ऑक्सिलरी के अंदर तीन चीज़ें थी, अगर आपको याद आ रहा हो, नीड, डेयर और यूज्ड, जिसको आप लोग यूज टू बोल देते हो, हालांकि टू इन्फिनेटिव होता है। ये था किसके अंदर, ये था आपके मार्जिनल के अंदर। ये चीज़ें हम लोग डिस्कस कर चुके हैं। आज हम लोग डिस्कस कर रहे हैं मॉडल को। अब थोड़े दिन हम लोग मॉडल को डिस्कस करेंगे, फर्दर हम लोग primary को डिस्कस करेंगे, तब जा करके इसका एक टाइप हम लोग कवर कर पाएंगे। फिर धीरे से हम लोग मेन verb पे आएंगे, फिर हम लोग फाइनाइट नॉन फाइनाइट पे चलेंगे, फिर हम लोग मूड पे चलेंगे, टेंस पे चलेंगे, फर्दर ऑल सारी चीज़ें हम लोग कवर कर लेंगे। ठीक है, तो अभी हम लोग टारगेट लेके चलते हैं कि मॉडल्स को आज अच्छी तरह से अंडरस्टैंड करते हैं। अगर आप लोग जुड़ चुके हैं तो मुझे कमेंट करके बता दें कि मेरी आवाज़ ऑडिबल है और मैं जो बता रहा हूँ आप लोग उसको सुन पा रहे हैं प्रॉपर कि नहीं। Anurag Kumar, good evening. Okay, नाउ जो क्वेश्चन आपके मन में सबसे पहले निकल के आता होगा वो क्वेश्चन यही आता होगा कि आखिर मॉडल क्या है, व्हाट इज मॉडल, मॉडल क्या है। तो देखो एक चीज याद रखिएगा, मॉडल जो वर्ड होता है, मॉडल उस एक्टिविटी के बारे में पूरी तरीके से बात अगर आप कहें, मॉडल को एग्जाम्पल से मैं समझाता हूं। पहले तो आप थोड़ा सा कंफ्यूज हो लो, फर्दर मैं आपको सिखाता हूं। मॉडल टेंस से हट करके कुछ है। मॉडल मीन्स ये कहीं ना कहीं स्पीकर के ही इंटेंशन के बारे में कुछ बात कर रहा होता है, एक्टिविटी होगी नहीं होगी। मॉडल कुल मिलाकर के एक फैक्ट नहीं है, मॉडल कुल मिलाकर के एक फैक्ट नहीं है। हालांकि कुछ मॉडल्स होंगी अभी, जैसे कैन वगैरह आएगा जो फैक्चुअल पॉसिबिलिटी की बात करेंगे, वो सब अभी मैं बताऊंगा धीरे धीरे। लेकिन मॉडल में आप इतना ध्यान रखेंगे, जो मॉडल है वो सिंपल सा आपको ध्यान रखना कि modal auxiliary verbs are those verbs जो केवल और केवल किसका काम कर सकती हैं, हेल्पिंग verb का काम कर सकती हैं, कभी मेन verb नहीं बन सकती। ठीक है, इनको मॉडल कहा जाता है। और इसमें आप देखोगे किसी एक्शन की पॉसिबिलिटी होना है नहीं होना है। सबसे बड़ी दिक्कत तब आती है जब मॉडल में हम लोग हिंदी करने लगते हैं। जैसे आप लोगों ने देखा होगा लोगों को पढ़ाते हुए, मैं किसी को नहीं कुछ कहूँगा, या आपने देखा होगा कि जब आप बेसिकली आप पढ़ रहे होते हो तो आप मॉडल को कुछ इस तरह लेके चल रहे होते हो कि अब चाहिए आया है तो शुड आएगा और सकेगा आया है तो मे आएगा। कुछ इस तरह की बातें चल रही होती हैं, कुछ इस तरह के मिसकंसेप्शंस चल रहे होते हैं, बट ये सब गलत हैं। उनके पीछे वजह भी है, क्यों गलत है वो मैं आप लोगों को बताऊंगा। <laughs> थैंक यू चेतना। तो है क्या कि अब उन चीज़ों को हम लोग एक फ्लो में पहले समझते हैं। जैसे जो लोग कहते हैं कि, मैं पहले वो बता दूं, जो हिंदी भाषी स्टूडेंट होते हैं, मतलब जिनके नेचर में बन चुका होता है कि हिंदी करके मॉडल सीख लेंगे, तो हमारे यहाँ हिंदी में भी सिखाया जाता है कि चाहिए के लिए तीन शब्द लगा दिया करो, और उसमें बता दिया जाता है एक शुड लगा दिया करो, एक मस्ट लगा दिया करो, एक ऑट टू लगा दिया करो। अच्छा, जब वहाँ पे जा करके पूछो कि तीनों में डिफरेंस क्या है, तो बड़े बड़े भोले तरीके से समझा दिया जाता है कि जब नॉर्मल चाहिए ऐसे तुम्हें जाना चाहिए, यू शुड गो, अच्छा, और ही चाहिए तुम्हें जाना ही चाहिए तो मस्ट गो, और सम्मान वगैरह के लिए, नैतिकता के लिए ऑट टू, और ऐसे पढ़ा करके आपको मतलब पूरी तरीके से, छोड़ो कुछ नहीं कहूँगा, पूरी तरीके से आपका ब्रेन वॉश करके आपको आगे बढ़ा दिया जाता है। लेकिन ये हकीकत नहीं है। अगर इस तरीके से चाहिए से आप सेंस लोगे तो मैं एक सेंटेंस लिख रहा हूँ, आज बरसात होनी चाहिए। फिर मैं एक सेंटेंस लिख देता हूं, आज बरसात होनी चाहिए, तो इसमें क्या लगाओगे? शुड लगाओगे, मस्ट लगाओगे, ऑट टू लगाओगे, जो लगाओगे सब गलत हो जाएगा, क्योंकि इसका जो राइट आंसर होगा वो ये होगा, इट मे रेन टुडे। यहाँ पे तो मे आएगा क्योंकि पॉसिबिलिटी है। तो आप किसी भी राइटर को पढ़ोगे, I am not talking about Indian writers of Hindi books, मैं उन राइटर्स की बात कर रहा हूँ जो उन्होंने ठीक ठाक ढंग से किताबों को समझा है, लिखा है, उनकी बात कर रहा हूँ। वो इस तरीके के मतलब दो कौड़ी के कॉन्सेप्ट नहीं देते कि चाहिए के लिए ये सब आता है, फल फर्जी के कॉन्सेप्ट हैं सब, ऐसा कुछ नहीं। ट्रांसलेट करके तुम कर लोगे वो भी नहीं है, वो प्रोसेस ही नहीं है मॉडल्स को समझने का। अभी मैं बताऊंगा कि मॉडल किस तरीके से रेफरेंस पर सही होती हैं और किस तरीके से रेफरेंस पर गलत होती हैं, ठीक है। आयुष सिंह चौहान, जय हिंद। तो वो सारी बातें भी एक एक करके हम लोग आज की क्लास में डिस्कस कर लेंगे। अच्छा, एक बात, फिर दूसरी बात हमें कही जाती है, देखो देखो देखो, कैन प्रेजेंट होता है, पढ़ाया गया होगा आप लोगों को, कैन प्रेजेंट होता है, कुड उसी का पास्ट होता है, मे प्रेजेंट होता है, माइट उसी का पास्ट होता है। मैं भी मानता हूं, बिल्कुल सही कहा जा रहा है ये। सेल प्रेजेंट होता है, शुड उसी का पास्ट होता है, है ना, विल प्रेजेंट होता है, वुड उसी का पास्ट होता है। एक हिस्सा ये वाला, I agree कि कुड पास्ट होता है भाई, माइट पास्ट होता है, शुड पास्ट होता है, वुड पास्ट होता है, मैं मानता हूं। लेकिन एक सेंटेंस अगर मैं आपके सामने लिखूं कि you should take medicine, you should take medicine, तुम्हें दवा लेनी चाहिए, तो दवा लेने का काम हो गया क्या कि होगा? कि एक एडवाइस है ये, सलाह, इसको कहाँ रखोगे आप प्रेजेंट पास्ट फ्यूचर में? अभी तो हो नहीं रहा है कि आप इसको प्रेजेंट बोल दोगे, हो भी नहीं चुका कि आप इसको पास्ट बोल दोगे, अब होगा कि नहीं होगा ये भी नहीं कह सकते, फ्यूचर में लगा दोगे, रखोगे कहाँ? कुछ इस तरह की सिचुएशन जब डिस्कस करते हैं उसको मॉडल कहते हैं। हम्म, कितने लोग जुड़े हैं? हम्म, ठीक है।
खैर पास्ट फॉर्म होता है शुड, वो अलग सिचुएशन में बनता है, पास्ट बनाना पड़ता है उसको, बट हर समय कुड पास्ट नहीं होता, हर समय माइट पास्ट नहीं होता, हर समय वुड पास्ट नहीं होता, ठीक है। सब में कैटेगरीज हैं, हर समय वो पास्ट प्रेजेंट नहीं हुआ करता, ठीक है। थोड़ा सा और आगे बढ़ लेते हैं, ये हो गया था आई थिंक, हम्म, थोड़ा सा और आगे बढ़ लेते हैं। अब इस तरीके से जब आप चीज़ों को सीखोगे, जैसे फिर बताया जाता है कि मस्ट जो होता है श्योरिटी बताता है, मैं सीजीएल के प्रीवियस से लिखूंगा जहाँ पे पॉसिबिलिटी के लिए मस्ट को यूज किया जाता है। तो रट करके अगर सोचो मॉडल कर लोगे तो फिर नहीं सीख सकते हो। आज की क्लास में मैं आपको लेके चलता हूँ यूज ऑफ, जो मुझे लगता है सबसे पहले सिखाना चाहिए, use of can and may. आज की क्लास में हम लोग बस इस पर बात करेंगे कि use of can and may के बारे में बात करेंगे कि कैन क्या है और मे क्या है। आज की क्लास में बस इसी पर हम लोग चर्चा करेंगे, कैन और मे के बारे में। और मुझे लगता है, लगता क्या है, मालूम है कि आप लोगों से बहुत सारे लोगों को कैन और मे के बारे में कॉन्सेप्ट क्लियर भी होंगे। होप सो। आयुष, चेतना, अनुराग क्लियर ही होंगे आप लोगों को, है ना। जैसे आपके सामने जब कैन को लिखा जाता है तो बताया जाता है, मैं भी वही बता देता हूँ। कैन लिखा जाता है तो मतलब बताया जाता है, इसका मतलब होता है be able to, be able to, ठीक है। ये एबिलिटी के बारे में बात करता है। सर्टेन अगर कोई चीज़ है तो सर्टेनिटी के बारे में बात करेगा, है ना, सर्टेनिटी। मे को ले लो थोड़ा सा, मे का मतलब होता है बी पॉसिबल टू, पढ़ा होगा आप लोगों ने बी पॉसिबल टू, ठीक है। और जब बी पॉसिबल टू को लिखते हो तो पॉसिबिलिटी के बारे में बात करता है। ये सब बातें हैं इस तरीके की, है ना। इतना ही पढ़ा होगा मुझे जहाँ तक लगता है, और थोड़ा सा पढ़ लिया होगा कभी किताबों को पलट के, तो ये भी पढ़ लिया होगा कि एबिलिटी, सर्टेनिटी या यू नो परमिशन, इसमें भी परमिशन फिर जुड़ जाता है। किताबों को पलटने की बात है, पलटा होगा तो पढ़ा होगा। अरे नहीं सर, कैन कैसे परमिशन बताता है, उछलो नहीं, मैं बताता हूँ कैसे बताता है। देखो तो, you can use my phone, You can use my phone, ये परमिशन ही तो है, ना एबिलिटी है ना सर्टेनिटी है, परमिशन ही तो है। सवाल ये बिल्कुल नहीं है कि कैन क्यों लग रहा है या मे क्यों लग रहा है। सवाल बस ये सीखना है कि अगर यहाँ पे हम शुड लगा दें तो वो भी तो सही हो जाएगा। एडवाइस कर रहे हैं भाई तुम्हारा फोन हैंग पड़ा है, मेरा फोन यूज कर लो, एडवाइस कर रहे हैं लोग। अब हो सकता है तुम्हारी पास्ट की हम हैबिट बता रहे हो कि तुम मेरा फोन यूज करते थे, अब नहीं करते, अब तुम्हारे पास खुद का हो गया। प्रश्न ये है, प्रश्न ये है, और हर किसी के मन में ये प्रश्न होता है। ये तो सब सही हो जाएंगे ना, जितने मैंने लिख रखे हैं सब सही है। तो थियरी में ये पढ़ लेना कि कैन इसके लिए आता है, मे इसके लिए आता है, और थियरी पढ़ने के बाद अपने आप को उसी में सजा लेना, हाई मॉडल हम आ गए, हाई मॉडल हम आ गए, इससे मॉडल सीख पाएंगे। अभी मैं मॉडल के इंट्रोडक्शन पर बात कर रहा हूं। आइए, जब तक कॉन्टेक्स्ट नहीं दिया जाएगा तब तक मॉडल की गलती अधिकतम ये है नहीं मानी जाती। कॉन्टेक्स्ट इज, हिंदी में लिख दो, नहीं समझ नहीं पाओगे। जब तक कॉन्टेक्स्ट नहीं दिया जाएगा, जब तक कॉन्टेक्स्ट नहीं दिया जाता तब तक सभी मॉडल या सभी मॉडल ऑक्सिलरीज सही होती हैं। ये पॉइंट पर बड़ा विशेष ध्यान रखिएगा, जब तक कॉन्टेक्स्ट नहीं दिया जाता तब तक सारी की सारी मॉडल ऑक्सिलरीज सही होती हैं। अब क्वेश्चन ये आएगा कि कॉन्टेक्स्ट क्या है, कॉन्टेक्स्ट किसे कह रहे हो? तो कॉन्टेक्स्ट का वही मतलब है, बात समझना, कॉन्टेक्स्ट का वही मतलब है टाइम दिया गया होगा, प्लेस दिया गया होगा, कोई पर्सन दिया गया होगा, ठीक है, टाइम है, प्लेस है, कोई पर्सन है, कोई एक्टिविटी है, एक्शन है, किन्हीं ना किन्हीं चीजों से घुर, मतलब परिवेश, एक संदर्भ, एक रेफरेंस दिया जाएगा, तब उसके हिसाब से आप मॉडल को जज कर पाओगे। Otherwise you will find yourself unable to जज अ यू नो करेक्ट मॉडल। बात समझ में आई आपको? जब तक कोई रेफरेंस नहीं दिया जाएगा, कोई कॉन्टेक्स्ट, कोई परिस्थिति तैयार नहीं की जाएगी, तब तक सब मॉडल सही हैं, कोई गलत नहीं कर पाओगे। कुछ एग्जाम्पल से समझो, मैं एग्जाम्पल पे ज्यादा भरोसा रखता हूं। चलो एक, एक सेंटेंस मैं लिखता हूं। चलो यहाँ, यहाँ फिल करो, यहाँ क्या आएगा, कैन या मे? कमेंट करते रहा करो। यहाँ पे क्या लिखोगे, कैन लिखोगे, मे लिखोगे? यहाँ पर बच्चों फिल करो, कैन आएगा या मे आएगा? तो Ram give her rupees five hundred है, अमाउंट अभी आपको छोटा लग रहा होगा, इस अमाउंट को थोड़ा सा बड़ा कर लेते हैं, फाइव थाउजेंड हो गया, फिफ्टी थाउजेंड कर लेते हैं। मानना है तो मानो, अच्छी रकम भाई। यहां पर कैन भी सही है, यहां पर मे भी सही है, बस दोनों में थोड़ा सा अंतर आ जाएगा। जब हम कहेंगे ना कि राम कैन गिव हर इतने इतने रुपए, तो वहां पे हम कुछ और नहीं बता रहे होंगे, वहां राम के बारे में हम उसकी एबिलिटी बता रहे होंगे कि भाई राम एबल है पचास हजार रुपए देने में। और जब मैं बता रहे होंगे तो पॉसिबिलिटी होगी कि भाई दे भी सकता है, नहीं भी दे सकता। इसका सीधा सीधा जो मतलब है, अगर कैन के साथ लिखा जाए तो उसका मतलब यही बनेगा कि Ram is able to give her फलाना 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 जो भी रुपया है तुम्हारा। ये इसका सीधा सीधा मतलब अगर कैन के साथ माना जाएगा तो यही निकलेगा कि राम के अंदर उसको पचास हजार देने की एबिलिटी है, बस सीधा सा मतलब ये है। और अगर इसका मतलब मे के रेफरेंस में मानोगे तो उसका मतलब यही आ जाएगा कि it is possible.
It is possible that Ram give, that Ram will give her rupees इतना। समझ पा रहे हो? It is possible, sure नहीं है बट हाँ it is possible, it is likely to happen. ऐसा हो सकता है कि उसे पचास हजार दे दे, नहीं भी दे सकता। इस कॉन्टेक्स्ट में दोनों सही है, क्योंकि इस सेंटेंस में, किस सेंटेंस की बात कर रहा हूं मैं, अपने इस सेंटेंस की बात कर रहा हूं जो हमारे सामने क्वेश्चन दिया गया है। पहले क्वेश्चन में कोई रेफरेंस नहीं है, और जब कोई रेफरेंस नहीं है तो फिर ये भी सही है, ये भी सही है, गलत मत कर देना। मैं बस आपके अंदर जो मिथ बैठा है उसको दूर करने की कोशिश कर रहा हूं। ये लोग आते जाते रहते हैं, पेड में भी इनकी ये हालत है, ये आते जाते रहते हैं। अब फिर से वही बात, यहां क्या फिर करोगे, कैन या मे? If she request Ram, sorry, if she request Ram, अगर वो राम से रिक्वेस्ट करती है देन क्या होगा कि वह मदद करेगा। क्या लिखोगे, कैन लिखोगे? अब यहां पर केवल एक मॉडल सही होगी, मे। करने को तुम विल भी सही कर सकते हो, गलत नहीं है, लेकिन चूंकि अभी हम कैन और मे में बात कर रहे हैं तो यहाँ पे कैन नहीं सही हो सकता, क्योंकि किसी के रिक्वेस्ट करने से किसी के अंदर एबिलिटी नहीं आ जाएगी। भाई हमारे जेब में नहीं पड़े पचास हजार, तुम पचास रिक्वेस्ट कर लो, हमारे अंदर कैसे एबिलिटी आ जाएगी कि हम तुमको पचास हजार दे देंगे। तुम रिक्वेस्ट करो, तुम रिस्पेक्ट करो, तुम जो करना हो वो करो, जब हमारे पास है ही नहीं पचास हजार, तुम कहां से दे देंगे पचास हजार। मेरे कहने का मतलब ये है कि अगर इतना ना लिखा गया होता, ये जो ये दिखा गया है if she request Ram, ये पूरा का पूरा कॉन्टेक्स्ट दे दिया गया कि अगर वो क्या कर ले, रिक्वेस्ट कर ले, तो राम, हाँ पॉसिबिलिटी है कि रिक्वेस्ट करने पे दे भी सकता है, नहीं भी दे सकता, लेकिन रिक्वेस्ट करने से राम के अंदर एबिलिटी नहीं जनरेट हो जाएगी कि तुमको पचास हजार निकाल के दे देगा। बात समझो तो।
जय हिंद भाई पवन, जय हिंद। बात समझ पा रहे हो? मैं यहां लिखे देता हूं बड़े कायदे कानून से, नोट्स बनाते समय ऐसे नोट्स बनाया करो कि अगर इफ सी रिक्वेस्ट राम ना होता तो सेंटेंस सही था, तो सेंटेंस सही था अगर ये ना लिखा गया होता। सी के रिक्वेस्ट करने से एबिलिटी नहीं आ जाएगी, इसलिए क्या सही है बच्चे, इसलिए मैं सही है। तो ये सारी बातें इस तरीके नोट्स बनाते समय लिख लिया करो, जो लैंग्वेज में बोलता हूं वो आपको हेल्प करेगा। चलो इतनी बात शायद हम लोगों को लगता है कि यहां से आप लोगों को समझ में आ गई होगी, ठीक है, इतनी बातें आप लोगों को समझ में आ गई होंगी। एक प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है, देखो तो क्वेश्चन कहता है, बस क्वेश्चन पे ध्यान देना। He can be a basketball player, he can be a basketball player. फिर आगे कह रहा है as his mother, as his mother was a mule. चलो बताओ, मदर नहीं था शायद, as he is like a mule था, as he is था, as he is like a mule था, ये था जहां तक। अब जो भी रहा हो मुझे इतना नहीं पता है ना पता करना है। जरा देखो कहाँ गलती हो रही है। श्री वाजपेयी जैन भाई, बताओ। मैं खुला चैलेंज देता हूं आपको, सुनो मेरी बात बड़े ध्यान से, बिल्कुल ओपन चैलेंज मैं देता हूं, जा करके जितने ऑनलाइन पोर्टल हैं इस क्वेश्चन का आंसर चेक करना, सब में गलती बताई जाएगी कि कहीं लाइक गलत है, कहीं एज गलत है, कहीं वाज होना चाहिए, पता नहीं क्या क्या लिखा जाता है सब में, बट गलती वो नहीं है। देखो एज यहां पर कंजक्शन है जिसका मतलब है because, because he is like a mule, और लाइक भी सही है, वो गलती नहीं है। हाँ अगर ये इतना ना दिया जाता, बस ये कॉन्टेक्स्ट दे दिया गया, पहचानना सीखो, ये कॉन्टेक्स्ट दे दिया गया, अगर ये इतना ना दिया जाता तो he can be a basketball player बिल्कुल सही हो जाता कि भाई उसके अंदर एबिलिटी है कि बास्केटबॉल प्लेयर बन जाएगा, हम सही मान लेते, हम गलत उसको बिल्कुल ना कहते, कदापि गलत नहीं था वो। लेकिन लिख दिया गया as he is like a mule, क्योंकि वह म्यूल जैसा है। कई बार तो लोगों ने इसको यहाँ पे जेरफ कर दिया है, कुछ लोगों ने तो यहाँ पर कैमल कर दिया है। नहीं, आप समझो मेरी बात को, ये एक आदमी है, ठीक, ये एक आदमी है, ये खूब अच्छी, मतलब तुमको मालूम है कि मैंने कहा कि मान लो ये आदमी विनय है, मेरा ही नाम ले लो, छोड़ो सब, मान लो ये आदमी विनय है और मान लो कोई छोटा सा ये बच्चा है, ठीक, ये छोटा सा कोई बच्चा है। अगर मैंने कहा कि तुम्हारे, मैंने कहा इस बच्चे का नाम भी पहले दे दो एक, इस बच्चे का नाम दे दो, कोई देख रहा लाइव में इस समय, इस बच्चे का नाम पवन ही दे दो, चलो। और कौन देख रहा है? श्रेय वाजपेयी देख रहे हैं। और एक बच्चे का नाम श्रेय दे दो। ये विनय है, ये पवन है। विनय क्या करते हैं? विनय English पढ़ाते हैं, बेहतर समझ पाओगे तो। और पवन क्या है? ये पवन जी English पढ़ते हैं, अभी देखो पढ़ रहे हैं। अब श्रेय वाजपेयी ने एक सेंटेंस दिया और उन्होंने कहा देखो ऐसा है कि विन, अ, पवन can teach English as he teach like Vinay, as he teaches like Vinay. जो पवन है वो भी English पढ़ा सकता है क्योंकि वो विनय के जैसे English पढ़ाता है। अब मुझे एक बात बताओ, English विनय की जैसी पढ़ाता है, कंपैरिजन का इस बात, अगर किसी में तुम कंपेयर कर रहे हो, लाइक लगा रहे हो, उसका मतलब तुम क्या कर रहे हो, कंपेयर कर रहे हो। चलो हमने कहा ठीक है कंपेयर कर लो, हमें कोई आपत्ति नहीं है, लेकिन कंपेयर कर देने से क्या उसके अंदर वो एट्रीब्यूट आ ही जाएगा, इस बात को लेकर तुम सर्टेन हो, या पॉसिबिलिटी है कि हाँ उसके अंदर एट्रीब्यूट आ भी सकता है नहीं भी आ सकता है? मेरी बात समझना, फिर से मैं दोहराऊंगा अपनी बात को, मैं अपनी बात को फिर से दोहराऊंगा। कंपेयर कर देने से किसी आदमी के अंदर वो क्वालिटी आ जाएगी, इस बात को लेकर के तुम सर्टेन हो जाते हो, या ये पॉसिबिलिटी डेवलप कर लेते हो कि हाँ पॉसिबिलिटी है कि ऐसा हो भी सकता है और नहीं भी हो सकता। अगर हम कंपेयर कर रहे हैं भैया ये एकदम देखो तो ये ये एकदम शेर जैसा है, तो उसके अंदर उतनी ब्रेवरी होगी, उतनी बहादुरता होगी, इस बात की पॉसिबिलिटी है, या सर्टेन हो गए कि हाँ इतना वीर है ही है, वो पॉसिबिलिटी है कि हाँ इतना बहादुर हो सकता है। मैंने कहा देखो ये भी एकदम लंबा तंबा है तो ये भी तेज दौड़ सकता है बिल्कुल, तो लंबा तंबा हो जाने से क्या वो तेज दौड़ लेगा, इस बात को लेकर श्योर हो, या उसके अंदर अब वो पॉसिबिलिटी आ गई कि हाँ दौड़ भी सकता है नहीं भी दौड़ सकता है। एक ही चीज बनेगी, पॉसिबिलिटी। हाँ पॉसिबिलिटी है। कंपेयर अगर किसी से कर रहे हो तो जरूरी नहीं है कि जिससे कंपेयर कर रहे हो उसके बराबर ही हो तभी कंपेयर हो रहा है। हाँ एक पॉसिबिलिटी हो सकती है कि ऐसा हो सकता है, तब कंपेयर किया जाता है। पॉसिबिलिटी है, नॉट सर्टेन। जब वो पॉसिबिलिटी है तो यहाँ कैन काहे को लगाया, यहाँ पे मे लगाओ ना। और जब ये बात समझ में आ जाए तो फिर से इसमें आ जाना। ये जो सेंटेंस दिया गया था he can be a basketball player, can हटाओ यहां मे लगाओ, ये गलती थी। यस चेतना, पॉसिबिलिटी है, नॉट सर्टेन। ऐसे नोट करके लिख लो, एक एक पॉइंट बस नोट करके लिखो।
सिमिलरिटी में हमेशा पॉसिबिलिटी हो सकती है, एबिलिटी नहीं। जो सिमिलरिटी होती है उसमें क्या हो सकती है, हर बात को लेकर के पॉसिबिलिटी होगी, एबिलिटी कभी नहीं होगी। तो जब तक ये कॉन्टेक्स्ट नहीं दिया जाएगा तब तक तो कैन भी सही है, मे भी सही है, लेकिन जैसे कॉन्टेक्स्ट ऐड होगा तो केवल मे सही हो जाएगा। चलो कमेंट देख लेता हूं। समझ गए श्रेय, बहुत अच्छा। आप लोग समझो इसलिए तो मैं पढ़ा रहा हूं भाई। एक क्वेश्चन देखो, टेंस में भी कैटेगराइज्ड इनटू थ्री ग्रुप्स। चलो ये बताओ, कमेंट करिए फटाफट। बेटर अंडरस्टैंड, गुड, समझ गए श्रेय। एक बात मुझे बताना, बस बस उत्तर दो मुझे, कुछ है भी तो नहीं यहाँ पर। चलो ये देखो फिंगर्स हैं, काउंट काउंट करिएगा कितनी फिंगर्स हैं, how many fingers, one two three four five, five. Sure हो या नहीं, सर्टेन हो या नहीं कि पॉसिबिलिटी है कि पांच हो भी सकती नहीं भी? नहीं, हम सर्टेन है, हम सर्टेन है। तो हमें एक चीज समझ में आ रहा है कि अगर कभी भी सेंटेंस में हाउ मेनी का रिप्लाई लिखा जाएगा, हाउ मेनी का रिप्लाई हमेशा सर्टेन होगा। हाउ मेनी का रिप्लाई हमेशा क्या होगा, सर्टेन होगा, ध्यान रखना। हाउ मेनी ग्रुप्स, बोले थ्री ग्रुप्स। ये थ्री ग्रुप्स लिख देने से ये सर्टेन हो गया, और जैसे वो सर्टेन हो गया तो मैं हट जाएगा, कैन लग जाएगा। तो कॉन्टेक्स्ट दिया रहेगा कहीं ना कहीं डियर ऑल, जो मैं बताने की कोशिश कर रहा हूं, कॉन्टेक्स्ट दिया रहेगा, context should be there, context हमेशा रहेगा।
चलो समझ गए आप लोग। चलिए तो आज का लेक्चर यहीं तक हम लोग रखते हैं। आप लोग इतनी चीज़ों को अच्छे से नोट करें, रिवाइज करें। कल फिर मिलते हैं सवा पाँच बजे और इसी कॉन्सेप्ट को और आगे तक ले चलेंगे। थैंक यू सो मच, जय हिंद, टेक केयर।